देखो बच्चों, यहाँ पर फिगर 12.15 में क्वेश्चन नंबर थ्री में ये कह रहे हैं एक लड़की है राधिका जिसने एक कलर्ड पेपर से ऐसा एरोप्लेन बनाया है। तो हमें इसका एरिया फाइंड आउट करना है। तो मैं क्या करूँगी, इस एरोप्लेन को हमने स्प्लिट कर लिया एक ट्रायंगल में, एक रेक्टेंगल, ट्रिपेजियम और दो ये ट्रायंगल्स में, सबका अलग अलग एरिया फाइंड आउट करके ऐड करके हम निकाल लेंगे। ठीक, तो देखो बच्चों हम स्टार्ट करते हैं इस इन फर्स्ट ट्रायंगल, ठीक है, इन ट्रायंगल वन। ठीक, तो इसको ले लो, ये भी फाइव है, ये भी फाइव है, नीचे ये वन सेंटीमीटर, तो ये तुम्हारा वन सेंटीमीटर होगा, बल्कि इसको बोल देते हैं इन ट्रायंगल ए बी सी। ठीक है, ये हो जाएगा A, this is B, this is C. ठीक है, क्लियर है? तो देखो यहाँ पर मैं एरिया कैसे निकालूंगी, HERON'S FORMULA लगाकर। एस क्या होता है, सेमी पेरीमीटर, ठीक है, मतलब A plus B plus C by two. A कितना है यहाँ पर, एक साइड पाँच है, दूसरी भी पाँच है और थर्ड साइड तुम्हारी वन है। ठीक है, तो मैं क्या कर सकती हूँ, टेन इलेवन बाय टू, ये कितना हो जाएगा बच्चों, फाइव पॉइंट फाइव, राइट। चलो अब एरिया निकालते हैं हम इसका, एस ए वन कह देते हैं, under root S, S minus A, S minus B, S minus C, ये हो जाएगा five point five, five point five minus five, five point five again minus five, फिर five point five minus one C. ठीक है, ये हो जाएगा आपके पास five point five into zero point five, again zero point five into four point five. ठीक है, इन सबको मल्टीप्लाई करके क्या आएगा तुम्हारे पास result, you will get the result as six point one eight seven five. अगला स्टेप क्या करना है, आपको इसका स्क्वायर रूट निकालना है ना, ताकि मेरे पास एक एक्चुअल वैल्यू आ जाए, एग्जैक्ट वैल्यू। ठीक, चलो इसका हम लोग स्क्वायर रूट निकालते हैं तो हमारे पास ए वन आ जाएगा। चलो आ, किसका है, six point one eight seven five का स्क्वायर रूट कैसे निकलेगा, लेट्स सी। टू टू ज़ा फोर, थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो मैं टू से कर लेती हूँ, टू टू ज़ा फोर, कितना बचा टू। ठीक है, डेसिमल ऊपर आ जाएगा, एटीन नीचे आ जाएगा, टू प्लस टू हो जाएगा फोर। ठीक है, अब मैं क्या कर सकती हूँ, फोर के साथ अगर फोर रख के इसी से मल्टीप्लाई करती हूँ तो कितना हो जाएगा, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, सेवनटीन। ठीक है बच्चों, तो यहाँ पे तुम्हारे पास आ जाएगा फोर्टी टू। ठीक, चलो अगला स्टेप, ये सेवेंटी फाइव पूरा नीचे आएगा। देखो स्क्वायर रूट में दोनों चीज़ें एक साथ आती हैं। अब फोर को इस फोर में ऐड करो तो ये हो जाएगा एट, सॉरी एट हो जाएगा एट, और ये हो जाएगा, बल्कि इसे किनारे पे करो, फोर एट, ठीक है। अब मैं यहाँ पर क्या रखूँ, तो देखो बच्चों अगर मैं एट रखकर एट से ही मल्टीप्लाई करूँगी तो मेरा यहाँ पे कितना आ जाएगा, थ्री नाइन ज़ीरो फोर। आगे आपको ज़रूरत नहीं क्योंकि डेसिमल के बाद दो प्लेसेस आर इनफ, ठीक है। चलो तो ये कितना आ गया, two point four eight. This is area one, है ना। तो मैं लिख सकती हूँ area one is equal to two point four eight, किस चीज़ में, सेंटीमीटर में, सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक, क्लियर। अब आ जाओ एरिया टू। एरिया टू बहुत सिंपल है, ये देखो रेक्टेंगल है, रेक्टेंगल एल कितना है, एरिया क्या होता है रेक्टेंगल का, एल इंटू बी, एल कितना है सिक्स पॉइंट फाइव गिवन है, ब्रेथ कितनी गिवन है वन, तो यहाँ पे एरिया आ जाएगा सिक्स पॉइंट फाइव सेंटीमीटर स्क्वायर। आसान था ये वाला। अब आ जाओ एरिया थ्री पे। ये क्या है बच्चों, दिस इज अ ट्रिपेजियम, है ना। ट्रिपेजियम का एरिया क्या होता है, this is a trapezium, trapezium, ठीक है। एरिया ऑफ ट्रिपेजियम बताओ, याद करो, half into altitude into बे, बेस वन प्लस बेस टू, यही तो होता है। लेकिन तुम्हारे पास बेस वन और बेस टू तो है, लेकिन you don't have height here, है ना, हाइट नहीं है, ठीक। उसके लिए बच्चों क्या करेंगे, हमें ये हाइट चाहिए। चलो अब हम इस ट्रिपेजियम की हाइट निकालते हैं। चलो इसको भी इरेज कर देते हैं, कहीं लिख लेंगे ताकि याद रहे। देखो बच्चों मेरे पास अब ये ट्रिपेजियम ऐसा आया है, दिस इज, इसको कह दो P, this is Q, this is R, this is S, ठीक है। This is one centimetre, this whole is two centimetre, दे पूरा दो सेंटीमीटर है, ठीक है। मैंने क्या करा, वन सेंटी, इसके एक लाइन पैरेलल ड्रॉ करी इक्वल टू दिस, मतलब ये भी मैंने एक सेंटीमीटर ड्रॉ करी, ठीक है। तो देखो बच्चों अगर ये दोनों लाइन इक्वल और पैरेलल है तो ये साइड मेरी इसकी इक्वल होगी, तो ये भी वन सेंटीमीटर हो जाएगी, ठीक। पूरी दो है, ये तुम्हारी वन है तो ऑब्वियसली ये भी वन ही हो जाएगी, ये तो वन गिवन है, ठीक है। अब मैं क्या करूँगी, यहाँ से एक मीडियन ड्रॉ करती हूँ, ठीक है, perpendicular, in fact perpendicular draw करती हूँ। परपेंडिकुलर क्या करता है, इक्विलेटरल ट्रायंगल में इसको दो हाफ में डिवाइड करता है परपेंडिकुलर, ठीक है। तो यहाँ से हमें क्या मिला, इसको टी ले लो, इसको एस ले लो। यहाँ से क्या मिला कि R S is equal to S T, ठीक है, आधा आधा, तो ये कितना हो जाएगा one divide by two, zero point five centimetre. कैसे, परपेंडिकुलर जो इक्विलेटरल ट्रायंगल में होता है वो उसको बाइसेक्ट करता है, ठीक। अब देखो बच्चों मेरे पास ये वन सेंटीमीटर है, आर एस है, मैं पी एस निकाल सकती हूँ। हाइट, हाइट क्या हो जाएगी पाइथागोरस थ्योरम से, R P square minus R S square, one square minus zero point five का स्क्वायर, वन माइनस ये हो जाएगा फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, डेसिमल लगेगा दो डिजिट के बाद, ज़ीरो पॉइंट टू फाइव।
ठीक है, तो यहाँ पर ये आ जाएगा आपका 0.75। ठीक है, ये हाइट का स्क्वायर है, सॉरी। तो एच कितना हो जाएगा, अंडर रूट 0.75, राइट। अब तुम्हें 0.75 का स्क्वायर रूट निकालना है, ठीक, चलो वो देख लेते हैं। 0.75 का स्क्वायर रूट क्या हो जाएगा, पहले तो डेसिमल ही लग जाएगा। अब 75 को देखो, एट एट ज़ार सिक्सटी फोर, नाइन नाइन ज़ार एटी वन, तो हम 8 से करेंगे, एट एट ज़ार सिक्सटी फोर, बचेगा वन वन। ठीक है, अब मैं क्या कर सकती हूँ, एट प्लस एट सिक्सटीन, इसमें क्या रखूँ, मेरे पास आगे दो ज़ीरो दोनों नीचे आ जाएँगे। ठीक है, तो मैं इसको 6 से करके 6 रखती हूँ अगर, तो ये कितना हो जाएगा 996, डेसिमल के बाद दो प्लेसेस इनफ होती हैं। ठीक है, तो इसका स्क्वायर रूट कितना हो जाएगा 0.86। तो हमको मिल गया कि ये क्या थी, हाइट थी, हाइट will be 0.86 centimetre. अब एरिया ऑफ ट्रिपेजियम निकालो, half into height into B one plus B two, half into 0.86, base 1 1, base 2 2, ये 1 है ये 2 है। ठीक है, क्लियर है, सही। एक काम करो, इसको जो है हम 0.9 ले लेते हैं, क्योंकि क्या है 8 के बाद 6 आ रहा है ना, तो मैं अगर इसको राउंड ऑफ करूँगी 0.9 कर दूँगी। ठीक है, क्योंकि वरना कैलकुलेशन में बहुत ज़्यादा डेसिमल के बाद वो आ जाएगा। हाफ इंटू 0.9 इंटू 3, ये हो जाएगा थ्री नाइन ज़ार ट्वेंटी सेवन, डेसिमल लगेगा एक के बाद, डिवाइड बाय 2, ये हो जाएगा 1.35 centimetre square. This is the area of trapezium. सब नोट डाउन करते चलना, कहाँ पे क्या आ रहा है क्या नहीं आ रहा है, ठीक है ना। चलो अब हमें निकालना है एरिया ऑफ ये जो दो विंग्स हैं इसके, इसको फोर्थ मान लो, इसको 5 मान लो। ठीक है, तो एरिया 4 क्या हो जाएगा, ये राइट एंगल ट्रायंगल है, हाफ इंटू बेस, बेस कितनी है, बेस इंटू हाइट, बेस कितनी दी हुई है बच्चों, जैसे 6 है ना, 6 गिवन है, तो हाफ इंटू 6, हाइट कितनी गिवन है ये 1.5 सेंटीमीटर है ना, तो ये हो जाएगा 3, 3 इंटू ये हो जाएगा 45, 4.5 सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक, ऐसी तुम दूसरे विंग का निकालो एरिया, ये दोनों सेम ही है, है ना, half into base into height, again half, base कितनी है 6, हाइट कितनी है 1.5, ये भी हो जाएगा 4.5 सेंटीमीटर स्क्वायर। अब क्या करोगे, पूरा एरिया ऑफ एरोप्लेन कितना हो जाएगा, चलो अब इसको रब करके पूरा लिखते हैं, फाइनल कैलकुलेशन होगी तुम्हारी।
Area of aeroplane will be A one plus A two plus area three plus area four plus area five. A one बताओ जल्दी से कितनी थी? Two point four eight. Area two आपका कितना था? Six point five. Area three कितना था जो ट्रेपेजियम था? One point three five. Area four, four point five. Area five, five point five. ठीक है, ये सब कितना आ जाएगा तुम्हारा? Nineteen point three five centimetre square. ठीक है बच्चों, अब देखो क्योंकि यहाँ पे फाइव है तो मैं इसे राउंड ऑफ क्या कर सकती हूँ? Nineteen point four centimetre square. ठीक, आई होप वीडियो पसंद आई होगी, आसानी से समझ में आया होगा। वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ एक दफ़ा अच्छा सा कमेंट कर देना, लाइक कर देना और प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना। Thank you for watching BRAINO SOLUTIONS.